घर बैठे PF बैलेंस हम कैसे चेक कर सकते हैं, वो भी अपने मोबाइल से। साथ ही साथ आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि ग्रेच्युटी कैसे मिलती है और उसकी गणना कैसे करी जाती है। तो जितने भी प्राइवेट कंपनी में काम करने वाले मेरे दोस्त हैं जो इस वीडियो को देख रहे हैं, तो पूरा वीडियो देखें। मैं आज आपको एक ऐप ऐसा बताने जा रहा हूं जिससे आप दोनों ही चीज़ आसानी से पता कर सकते हैं घर बैठे, और इसको आप निकाल सकते हैं कि अपने पास कितना एक, एकत्रित हो गया है PF बैलेंस और ग्रेच्युटी हमको कितनी मिलेगी। तो चलिए आइए शुरू करते हैं, हम कि किस ऐप के बारे में बता रहे हैं वो आपको बताते हैं।
तो दोस्तों, जैसा कि मैंने बताया है कि प्राइवेट नौकरी करने वाले अपना पीएफ जो कटता है वह इस ऐप में आसानी से देख सकते हैं। तो इस ऐप के बारे में बता दूं, यह ऐप एक मिलियन से ज़्यादा लोग इसको चला रहे हैं और इक्कीस एम बी का ऐप है और फोर पॉइंट सिक्स इसकी रेटिंग है। और इसमें मैं आपको ग्रेच्युटी का कैलकुलेट कैसे करते हैं वह भी बताने जा रहा हूं, तो पूरा वीडियो देखें। और यदि आप प्राइवेट जॉब कर रहे हैं तो ये घर बैठे बैठे अपने मोबाइल से सब चीज़ आप जानकारी ले सकते हैं। इक्कीस एम बी का ऐप है। अब मैं इसको डाउनलोड कर चुका हूँ, इसको ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद ये साइनअप मांगेगा आपसे, आपकी डेट ऑफ बर्थ मांगेगा। उसके बाद जीमेल आईडी से इसको साइनअप करना होगा। उसके बाद यहाँ पर जो लिखा हुआ है PF पासबुक, PF पासबुक पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको अपना U N, U A N number डालना पड़ेगा और अपना पासवर्ड डालना पड़ेगा। तो दोस्तों मैं बता दूँ, यू एन ए नंबर जो रहता है वह आपको आपकी कंपनी से मिल जाएगा और उसको आपको यहाँ पर आके इसकी जो वेबसाइट है एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड, इस पर आकर आपको साइन अप करना पड़ेगा और अपनी एक्टिव आईडी करनी पड़ेगी। उसके बाद आपके मेल पर इसका पूरा डिटेल आ जाएगा। उसके बाद इसको आप साइन अप कर सकते हैं, साइन इन कर सकते हैं। तो इस ऐप के बारे में बता दूं, इस ऐप में जैसे ही आप अपनी U A N I D डालेंगे और पासवर्ड डालेंगे, उसके बाद गेट पासबुक जो लिखा हुआ है उस पर आप क्लिक कर देंगे तो आपकी पूरी की पूरी जो पासबुक है वह आपको इसमें देखने को मिल जाएगी। मैं बता देता हूँ कैसे आप दिखती है, उसका मैं आपको फ़ोटो दिखा रहा हूँ। इसके बाद हम बैक जाएंगे। बैक जाने के बाद अब इसमें मैं आपको बता दूं कि इसमें आप यदि इन्वेस्ट करना भी चाहते हैं तो म्यूचुअल फंड में आप इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। म्यूचुअल फंड में आप कितना इन्वेस्ट करना चाहते हैं वह आपको ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन आप इसमें आकर म्यूचुअल फंड में भी इन्वेस्ट कर सकते हैं। एक ही ऐप में ये सारी चीज़ मैं बता रहा हूँ आपको, इसलिए कह रहा हूँ ये ऐप आपको घर बैठे सारी जानकारी दे रहा है। आप इसमें इनकम टैक्स कैलकुलेट भी कर सकते हैं कि हमारा जो इनकम है उस पर कितना इनकम टैक्स लगेगा, वह भी आप इस ऐप से जान सकते हैं। वह आपको इसमें पूरी प्रक्रिया करनी पड़ेगी किस सन का आपको करना है, और उसके बाद आप पूरा का पूरा इसमें निकाल सकते हैं। तो अब मैं बता दूं, इसके बाद ईएमआई कैलकुलेटर भी आपको इसमें मिल देखने को मिलेगा और लोन एलिजिबिलिटी भी आपको इसमें देखने को मिल जाएगी। अब दोस्तों मैं बता दूं, ग्रेच्युटी, ग्रेच्युटी कैलकुलेटर के लिए भी इसमें सुविधा दी हुई है। ग्रेच्युटी क्या होती है? ग्रेच्युटी होती है आपकी बेसिक सैलरी और डीए का जो जोड़ होता है उसके ऊपर आपकी ग्रेच्युटी बनती है। ग्रेच्युटी कब मिलती है? ग्रेच्युटी तब मिलती है जब आप किसी कंपनी में पाँच साल नौकरी कर चुके हो तो ग्रेच्युटी आपकी मिलना तय हो जाती है। अब इसमें ग्रेच्युटी किस आधार पर मिलती है? जैसे मेरे बेसिक सैलरी और डीए पैंतीस हज़ार है और मैं दो हज़ार से इसमें नौकरी कर रहा हूँ, तो मेरी यहाँ पर एक ग्यारह तारीख दूसरा महीना और दो हज़ार सन से मैं इसमें नौकरी कर रहा हूँ और आज की डेट डाल देता हूँ बीस जीरो चार दो हज़ार बीस। अब मैं इसमें कैलकुलेट करूँगा तो यहाँ पर मेरे को ये मेरी ग्रेच्युटी मिल जाएगी। इसका मतलब है मैंने, सॉरी मेरी डेट ज़्यादा डल गई है, दो हज़ार बीस, हाँ ये मेरी इसमें ग्रेच्युटी बन गई है चार लाख तीन हज़ार आठ सौ छियालीस रुपये। इस पर मेरे को कोई टैक्स देने की ज़रूरत नहीं है। मेरी नौकरी बीस साल हुई है, उसमें मेरी ग्रेच्युटी बनी है चार लाख तीन हज़ार आठ सौ छियालीस रुपये। यदि यही आपकी बेसिक सैलरी पचास हज़ार रुपये होती, यही सैलरी आपकी पचास हज़ार रुपये होती तो आपको कितना मिलता? ये मिलता आपको पाँच लाख छिहत्तर हज़ार नौ सौ तेईस रुपये और इस पर कोई भी टैक्स नहीं लगना। दोस्तों मैं बता दूं, ग्रेच्युटी पे मिलने वाली जो रकम है उस पर बीस लाख तक कोई टैक्स नहीं लगता। उसके ऊपर जो आपको ग्रेच्युटी मिलेगी तो आपको टैक्स लगेगा। तो इससे आप घर बैठे अपनी ग्रेच्युटी की गणना कर सकते हैं। यदि आपने उन्नीस साल और चार महीने नौकरी करी है तो आपके उन्नीस साल गिने जाएंगे। यदि आपने उन्नीस साल और सात महीने नौकरी कर ली है तो आपकी बीस साल मानी जाएगी। इसी प्रकार यदि आपने किसी कंपनी में चार साल और ग्यारह महीने आठ महीने यदि आपने नौकरी कर ली तो आपको पाँच साल गिना जाएगा और आपकी ग्रेच्युटी मिलना मिल जाएगी। तो इस प्रकार आप घर बैठे इसमें ग्रेच्युटी भी जान सकते हैं और आपका पीएफ की पासबुक की डिटेल भी जान सकते हैं। पासबुक की डिटेल से आपको यह सारी जानकारी मिल जाएगी कि हमारे किस किस महीने कितना कितना जमा हो रहा है और हमारा किस महीने नहीं जमा हुआ है, और आपको जो इंटरेस्ट मिलता है उसका भी इसमें पासबुक में देखने को मिल जाएगा। अच्छा ऐप है और इसको मैं चलाता हूँ। मैंने आपको दिखाया भी है कि इस प्रकार इसमें पूरी पासबुक देखने को मिल जाती है। तो उम्मीद है जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम। घर पर रहें, सेफ रहें, सुरक्षित रहें। धन्यवाद।